नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
नमस्कार विद्वान साथियों, मैं दुर्गे विश्वकर्मा स्वागत करता हूँ स्टडी फाइव exams में। दोस्तों, यह UP Jail WARDER के हिंदी सीरीज का यह सातवां वीडियो है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमारे कई पेड ग्रुप चलते हैं, अगर आप इनको लेना चाहते हो तो इन दो नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज देखते हैं आज का पहला प्रश्न हम लोग। ब्रज भाषा है बिहारी हिंदी, पूर्वी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, पश्चिमी हिंदी। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन डी, पश्चिमी हिंदी। ब्रज भाषा जो है वह पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है, तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। निम्न में से अल्पप्राण कौन सा वह आपको पहचानना है। आप लोग सामने चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग ऑप्शन को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, क और गा जो है वह अल्पप्राण के उदाहरण है। और हर वर्ग का जो पहला, तीसरा और पांचवा जो व्यंजन होता है वह अल्पप्राण होता है, तो इसका जो ऑप्शन ए है, ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। किस वर्ण का उच्चारण स्थान दंत है वह आपको बताना है। प, त, क और ट। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी त। त का जो उच्चारण स्थान वह दंत होता है। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी त। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। ज्ञा किन वर्णों के संयोग से बना हुआ आपको बताना है। आप लोग सामने चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन को पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए, ज प्लस इया के संयोग से जो है ज्ञा वर्ण बनता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। देश की हानि जयचंदों से होती है, संज्ञा के प्रकार बताइए। यहाँ आपको बताना है जयचंद, जयचंद जो शब्द है यह संज्ञा का कौन सा प्रकार है, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, जातिवाचक या द्रव्यवाचक। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी जातिवाचक। यहाँ जो जयचंद शब्द लिखा गया इस वाक्य में यह व्यक्तिवाचक ना होकर यह जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण है, तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। वचन में कितनी मात्रा है, तीन, चार, छः या पाँच। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए, वचन में तीन मात्रा है। वा का एक, चा का एक और ना का एक, तो टोटल जो है इसमें तीन मात्रा है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। विचार में कितनी मात्रा है, तीन, चार, छः या पाँच। तो इसका जो सही आंसर है, जो विचार शब्द लिखा गया है इसमें कितनी मात्रा वह आपको बताना है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। इसमें जो चार मात्रा है, वा पर एक, चा का दो और रा का, यहाँ पे जो है कुल टोटल जो है चार मात्रा है इसमें।
तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आज देखते हैं अगला प्रश्न लोग। लिंग की दृश्य तिथि क्या है? स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, पुल्लिंग या उभयलिंग? तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए स्त्रीलिंग। तिथि जो शब्द लिखा गया है यहाँ पे वह जो है स्त्रीलिंग का उदाहरण है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आज देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। शुद्ध वर्तनी का चयन करना आपको। आप लोग सामने चार शब्द दिए गए हैं, उसको पहचानना कौन सा शुद्ध वर्तनी का शब्द है। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी अंतर्धान जो शब्द लिखा गया है यहाँ पे यह एक शुद्ध वर्तनी का शब्द है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। इसमें भी चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें भी आपको शुद्ध वर्तनी पहचाननी है। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए रासायनिक, यह जो शब्द लिखा गया है यह शुद्ध वर्तनी का शब्द है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। न्याय का vilom आप लोगों को बताना है। आप लोगों के सामने चार ऑप्शन दिया गया है, सही, बेकार, अन्याय और असल। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी अन्याय। न्याय का जो vilom होता है वह अन्याय होता है। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। भूगोल का vilom आप लोग बताइए। रुच, खगोल, ध्वंस, शाश्वत। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी खगोल। भूगोल का जो vilom होता है वह खगोल होता है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जो सबके मन की बात जान लेता है उसके लिए एक शब्द क्या प्रयोग हुआ आपको बताना है। अदम्य, अच्युत, विस्मय या अंतर्यामी। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी अंतर्यामी। जो सबके मन की बात जान लेता है उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होगा वह अंतर्यामी होगा। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। सदाचार शब्द में कौन सा उपसर्ग हुआ आपको बताना है। सच, सत, सद या सत। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी सत। सदाचार शब्द में जो है वह सत उपसर्ग है और उपसर्ग जो है वह किसी भी शब्द के पहले लगता है, अंत में जो है प्रत्यय लगती है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। खर्चीला शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय है वह आपको बताना है। आप लोग चार ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी ईला। ईला प्रत्यय जो है खर्चीला शब्द में लगा है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। नीलकंठ शब्द किस प्रकार का शब्द हुआ आपको बताना है। योग रूढ़, यौगिक रूढ़ या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए योग रूढ़। नीलकंठ जो शब्द लिखा हुआ है यह योग रूढ़ शब्द का उदाहरण है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। निम्न में से तत्सम शब्द को बताइए। पहचानना आप लोग कौन सा तत्सम शब्द है इसमें।
खेत, गात, घर, अद्य। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी अद्य। अद्य जो शब्द है यह तत्सम शब्द है, इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। सब कुछ समाप्त हो गया, विशेषण के प्रकार बताइए। यह कौन सा विशेषण है वह आपको बताना है। गुणवाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण या संख्यावाचक विशेषण। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन डी संख्यावाचक विशेषण। सब कुछ समाप्त हो गया इस वाक्य में जो है कौन सा विशेषण है, तो यह जो है संख्यावाचक विशेषण है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न हम लोग। उसने बहुत परिश्रम किया पर सफलता नहीं मिली, वाक्य के प्रकार बताइए। यह किस प्रकार का वाक्य वह आपको बताना है। संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य, मिश्र वाक्य या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन ए संयुक्त वाक्य। उसने बहुत परिश्रम किया पर सफलता नहीं मिली, यह जो वाक्य लिखा है यह संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। नाक कटना का अर्थ है प्रिय होना, पस्त होना, इज्जत जाना या कम सुनना। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी इज्जत जाना। नाक कटने का अर्थ जो होता है वह इज्जत जाना होता है। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। न्यायालय में अपराधी की मुक्ति का आपको फिल करना है यहाँ पे दिया, अधियाचन, आदेश, निर्णय या निर्देश। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी आदेश। न्यायालय ने अपराधी की मुक्ति का आदेश दिया, इसका पूर्ण वाक्य होगा। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। हिंदी बंगवासी का संपादक संपादन किसने किया वह आपको बताना है। बालकृष्ण भट्ट, बाल मुकुंद गुप्त, प्रेम नारायण, जैनेन्द्र। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी बाल मुकुंद गुप्त ने हिंद बंगवासी का संपादन किया था। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बात समानी के रचयिता आपको बताना है। दादू, गुरु नानक, रैदास या कबीरदास। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी रैदास। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बात समानी के जो रचयिता हैं वह रैदास जी हैं। इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आ जाते हैं अगला प्रश्न लोग। पक्षी का कौन paryayvachi नहीं हुआ आपको बताना है। खग, परिंदा, विहंग, पग। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी पग। पग जो है वह पक्षी का paryayvachi नहीं है बल्कि यह पैर का paryayvachi है। और वहीं पे खग, विहंग और परिंदा जो है वह पक्षी के paryayvachi है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आ जाते हैं अगला प्रश्न हम लोग।
महादेव का paryayvachi कौन नहीं हुआ आपको बताना है। शिव, उमापति, चंद्रशेखर, प्रसून। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी प्रसून जो है वह महादेव का paryayvachi नहीं है, बल्कि यह पुष्प का paryayvachi होता है। और वहीं पे शिव, चंद्रशेखर और उमापति जो है वह महादेव के paryayvachi हैं। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देते हैं अगला प्रश्न लोग। तरकस का paryayvachi कौन नहीं हुआ आपको बताना है। आप लोगों सामने ऑप्शन है अस, निसंग, तूण, द्रोण। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए असी। असी जो है वह तरकस का paryayvachi नहीं है, बल्कि यह तलवार का paryayvachi है। और वहीं पे द्रोण, निसंग और तूण जो है वह तरकस के paryayvachi हैं। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। कोष, कोष का सही अर्थ बताइए। आप लोग सामने चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें आप लोग चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी दूरी खजाना। पहले कोष का जो अर्थ होता है वह दूरी होता है और दूसरे कोष का जो अर्थ होता है वह खजाना होता है। तो इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। केस, केस का सही अर्थ बताइए। यह समुच्चारित प्रश्नों से लिया गया है, आप लोग चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए बाल मुकदमा। पहले केस का जो अर्थ होता है वह बाल होता है और दूसरे केस का जो अर्थ होता है वह मुकदमा होता है। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। भक्ति काल का कौन सा कवि नहीं हुआ आपको पहचानना है। कबीरदास, सूरदास, जयशंकर प्रसाद या तुलसीदास। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी जयशंकर प्रसाद जो है भक्ति काल कवि नहीं थे, बल्कि ये बल्कि ये आधुनिक काल के कवि थे और छायावादी कवि थे। और वहीं पे जो कबीरदास, सूरदास और तुलसीदास जो है वह भक्ति काल के कवि थे। तो इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। कबीरदास के गुरु का क्या नाम हुआ आपको बताना है। रामानंद, वल्लभाचार्य, नरहरिदास या रामानुजाचार्य। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन ए रामानंद। कबीरदास जी के गुरु जो थे वह रामानंद जी थे। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। जायसी की कौन सी रचना है वह आपको पहचानना है। पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम या सभी। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन डी सभी। जायसी ने पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम तीनों की रचना की है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। महोत्सव में कौन संधि है वह आपको पहचानना है। दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, यण संधि या गुण संधि। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन डी गुण संधि। महोत्सव में जो महाधन उत्सव कारण होने से यह जो है गुण संधि है। तो इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। राजा प्रजा में कौन सा समास हुआ आपको पहचानना है। बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी द्वंद्व समास। राजा प्रजा में जो है वह द्वंद्व समास है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी वह आपको बताना है। विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, नंद दुलारे वाजपेयी। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी दयानंद सरस्वती ने जो है आर्य समाज की स्थापना की थी और जो है 1875 ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना की थी इन्होंने। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। आज देते हैं अगला प्रश्न हम लोग। आपने सामने चार वाक्य दिया गया है, आपको बताना है कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है। आप लोग चार वाक्यों को पढ़िए। पहला जो वाक्य है, तुम तुम्हारी किताबें ले जाओ। दूसरा वाक्य यहाँ पे दिया गया है, इस कक्षा में अधिक अच्छा छात्र कौन है। तीसरा जो वाक्य है, सभा में सभी वर्गों के लोग थे। चौथा जो है उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी जो है, यह एक शुद्ध वाक्य है। सब सभा में सभी वर्गों के लोग थे, यह एक शुद्ध वाक्य है। इसका जो ऑप्शन सी वह सही है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। यहाँ पे जो है, यहाँ पर अपनी हो जाएगा और यहाँ पे जो अधिक के बजाय सबसे अच्छा हो जाएगा, तब जो है यह वाक्य सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न लोग। मनोरथ में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। यण संधि, अयादि संधि, विसर्ग संधि, वृद्धि संधि। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी विसर्ग संधि। मनोरथ में जो है मन धन रथ होने के कारण इसमें विसर्ग संधि है और यह जो है इसका जो ऑप्शन सी है वह सही है। आ जाते हैं अगला प्रश्न हम लोग। सीता जा रही थी में कौन सा काल है वह आपको पहचानना है। तात्कालिक वर्तमान, अपूर्ण वर्तमान, अपूर्ण भूत, संदिग्ध भूत, अपूर्ण वर्तमान। तो इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन बी अपूर्ण भूत। सीता जा रही थी यह जो है अपूर्ण भूत का एक उदाहरण है। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।